सो गुड मॉर्निंग गाइस, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के यानी कि 28 सितंबर के इंपॉर्टेंट Current Affairs को। तो देखो ये प्रश्न आपसे क्या पूछ रहा है कि विश्व पर्यटन दिवस अभी कब मनाया गया, तो आंसर होगा 27 सितंबर को। तो हर साल 27 सितंबर को वर्ल्ड टूरिज्म डे के रूप में मनाया जाता है और इस दिन को मनाने का उद्देश्य है अंतर्राष्ट्रीय समुदाय के भीतर पर्यटन की भूमिका के बारे में जागरूकता बढ़ाना। और बात करें अगर 2022 में इसका मेजबान देश कौन है, होस्ट कंट्री, तो आंसर होगा इंडोनेशिया। आपको पता है इंडोनेशिया क्यों न्यूज में है? क्योंकि 2022 में जी ट्वेंटी की अध्यक्षता इसी के पास है। अगले पास भले ही हमारे पास होगी लेकिन इस साल तो इसी के पास है। बात करें अगर इस बार की थीम क्या है तो आंसर होगा रीथिंकिंग टूरिज्म। ये तो बात हो गई वर्ल्ड टूरिज्म डे की जो आप 27 सितंबर को मना रहे हो। अगर हम पूछें कि नेशनल टूरिज्म डे कब मनाते हैं तो आपका आंसर होगा 25 जनवरी को। और आप कहोगे कि 25 जनवरी को तो एक और दिन सेलिब्रेट किया जाता है, नेशनल वोटर्स डे। आपको पता है वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर कहां पर है? मैड्रिड स्पेन में है। और टूरिज्म यानी कि पर्यटन से आपको याद आएगा एक प्रश्न कि शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन ने किसे अपनी सांस्कृतिक और पर्यटन राजधानी बनाया था, कल्चरल एंड टूरिज्म कैपिटल घोषित किया 2022-23 के लिए, तो आंसर होगा वाराणसी को। और अभी वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने जो travel and tourism competitiveness index 2021 को जारी किया था उसमें भारत 54 नंबर पे था और टॉप पे कौन था? जापान था। अब सितंबर में कौन-कौन से डे हमने सेलिब्रेट किए, चलो एक बार रिवाइज करते हैं। 2 सितंबर को हमने वर्ल्ड कोकोनट डे मनाया। 5 सितंबर को एक तो नेशनल टीचर डे और इंटरनेशनल चैरिटी डे मनाया। 8 सितंबर को वर्ल्ड लिटरेसी डे और वर्ल्ड फिजियोथेरेपी डे मनाया। 9 सितंबर को एक तो हिमालय दिवस और एक वर्ल्ड इलेक्ट्रिक व्हीकल डे मनाया। 10 सितंबर को विश्व आत्महत्या रोकथाम दिवस यानी कि वर्ल्ड सुसाइड प्रिवेंशन डे और विश्व प्राथमिक चिकित्सा दिवस वर्ल्ड फर्स्ट एड डे के रूप में मनाया। ये हम सितंबर के दूसरे शनिवार को मनाते हैं, तो इस बार हमने 10 सितंबर को मनाया। 11 सितंबर को राष्ट्रीय वन शहीद दिवस, 14 सितंबर को नेशनल हिंदी डे, 15 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस यानी कि डेमोक्रेसी डे, इंजीनियर्स डे भी होता है इसी दिन, और विश्व लिम्फोमा जागरूकता दिवस भी हमने 15 सितंबर को मनाया। 16 सितंबर को वर्ल्ड ओजोन डे होता है। बाकी 17 सितंबर को विश्व रोगी सुरक्षा दिवस, वर्ल्ड पेशेंट सेफ्टी डे, और 17 सितंबर को ही अंतर्राष्ट्रीय लाल पांडा दिवस मनाया। अभी 18 सितंबर को विश्व बांस दिवस मनाया था, वर्ल्ड बैम्बू डे, और अंतर्राष्ट्रीय समान वेतन दिवस मनाया था। 21 सितंबर को अभी विश्व अल्जाइमर दिवस मनाया। 21 सितंबर को ही अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस और 22 सितंबर को वर्ल्ड राइनो डे के रूप में मनाया था। तो ये सितंबर के डेज आप याद रखना। हम बढ़ते हैं आगे।
चलो फिर बताओ, अभी सितंबर 2022 में लेवर कप किस शहर में आयोजित किया गया था? तो आंसर होगा लंदन में। और अगर आपसे पूछा जाए कि इसको किसने जीता, तो टीम वर्ल्ड ने इसको जीता है। किसको हरा करके? टीम यूरोप को हरा करके। और टीम वर्ल्ड ने पहली बार लेवर कप को जीता है। देखो लेवर कप का संबंध किससे है ये प्रश्न पूछा जाएगा तो आंसर करना टेनिस से। तो टीम वर्ल्ड के फ्रांसिस टियाफोए और फेलिक्स ऑगर ने प्रतियोगिता जीतने के लिए टीम यूरोप के स्टेफानो सिसिपास और नोवाक जोकोविच को हराया। लेवर कप ये टीम यूरोप और टीम वर्ल्ड के बीच में एक अंतर्राष्ट्रीय इंडोर हार्ड कोर्ट प्रतियोगिता है। इसमें यूरोप के अलावा सभी महाद्वीप के खिलाड़ी टीम वर्ल्ड का प्रतिनिधित्व करते हैं। और बात करें ये इस बार कौन सा संस्करण है इसका, पांचवा संस्करण है। टेनिस से आपको याद आएगा, अभी रॉजर फेडरर ने कहा था कि लेवर कप के बाद वो संन्यास ले लेंगे। सेरेना विलियम्स ने अभी संन्यास ले लिया। एशले बार्टी ने इस साल के स्टार्टिंग में संन्यास ले लिया था। और भारतीय टेनिस प्लेयर है सानिया मिर्जा, उन्होंने कहा था इस साल के एंड में वो संन्यास ले लेंगी। अब टेनिस की बात है तो आपको पता है साल में चार ग्रैंड स्लैम होते हैं जो अभी हो चुके हैं। कौन कौन से? Australian Open, French Open, Wimbledon Open और यूएस ओपन। यहां से प्रश्न इंपॉर्टेंट बनते हैं आपके एग्जाम में। तो एक बार हम देखते हैं कि कौन कौन सा grand slam women single title और मेन सिंगल टाइटल ये किस किस ने जीता। तो देखो ऑस्ट्रेलियन ओपन में मेन सिंगल टाइटल जीता था राफेल नडाल ने। राफेल नडाल कहाँ से हैं? ये स्पेन से हैं। और वुमेन सिंगल टाइटल ये एशले बार्टी ने जीता था, वो ऑस्ट्रेलिया की संन्यास ले लिया हमने कहा। फिर हुआ था फ्रेंच ओपन। फ्रेंच ओपन को रोलैंड गैरोस के नाम से भी जाना जाता है। इसमें main single title Rafael Nadal ने ही जीता था, ये स्पेन के आपको पता है। याद रखना किंग ऑफ क्ले कोर्ट इनको कहा जाता है। इसमें women single title Iga Swiatek ने जीता, ये पोलैंड की है। और विंबलडन ओपन की बात करें तो इसमें मेन सिंगल टाइटल नोवाक जोकोविच ने जीता, वो सर्बिया के हैं। और वुमेन सिंगल टाइटल जीता एलेना रिबाकिना ने, ये कजाकिस्तान की है। फिर हुआ यूएस ओपन। यूएस ओपन में मेन सिंगल, अच्छा चलो एक काम करते हैं, ये आपके लिए होमवर्क प्रश्न रखते हैं, आपको बताना है इसका मेन सिंगल और वुमेन सिंगल किसने जीता। बाकी टेनिस के लिए एक डे भी होता है, वर्ल्ड टेनिस डे, वो सात मार्च को मनाते हैं। एक्चुअली में मार्च के पहले सोमवार को मनाते हैं, तो इस बार हमने सात मार्च को मनाया। साथ में स्टैटिक प्रश्न भी याद रखो, यहाँ से बन जाता है कभी कभार कि कौन सा ग्रैंड स्लैम किस कोर्ट पे खेला जाता है। तो ऑस्ट्रेलियन ओपन और यूएस ओपन ये तो हार्ड कोर्ट पे होता है, फ्रेंच ओपन आपका क्ले कोर्ट पे होता है और विंबलडन ओपन ग्रास कोर्ट पे होता है। ये सारे पॉइंट्स आप याद रखना। बढ़ते हैं आगे। अब आपको बताना इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये कि किसे 2022 के बावनवें दादा साहब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। तो आंसर होगा आशा पारेख को। तो दिग्गज अभिनेत्री हैं आशा पारेख, जिनको साल 2022 में दादा साहब फाल्के अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा। और ये कौन से नंबर का है? बावनवे, 52 नंबर का है ये। तो आशा पारेख, उन्हें 1992 में सिनेमा के क्षेत्र में उनके योगदान के लिए भारत सरकार के द्वारा पद्मश्री से सम्मानित किया गया था और अब मिलेगा दादा साहब फाल्के अवार्ड। आशा पारेख की बात करें, इन्होंने अपने फिल्मी करियर की शुरुआत चाइल्ड आर्टिस्ट के तौर पर फिल्म आसमान से की थी 1952 में। और दादा साहब फाल्के पुरस्कार से दो पॉइंट याद रखना, आप जानते हो भारतीय सिनेमा का सर्वोच्च सम्मान है ये। ये स्थापित कब किया गया था? 1969 में। और पहली प्राप्तकर्ता कौन थी इसकी? देविका रानी थी। अभी पिछला वाला 2021 वाला मिला था किसे? रजनीकांत को। और अब 2022 वाला किसे मिलेगा? आशा पारेख को। ये आप याद रखना। बढ़ते हैं आगे। चलो अब बताओ, सितंबर 2022 में किस भारतीय महिला क्रिकेटर ने संन्यास ले लिया? तो आंसर होगा झूलन गोस्वामी। तो इंडियन वुमेन क्रिकेट टीम की प्लेयर हैं ये झूलन गोस्वामी। अभी इन्होंने इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास ले लिया। इन्हें चकदा एक्सप्रेस के नाम से जाना जाता है। तो झूलन गोस्वामी ये चकदा एक्सप्रेस के नाम से मशहूर हैं। झूलन गोस्वामी ये दुनिया की सबसे तेज गेंदबाज और सबसे ज्यादा विकेट लेने वाली गेंदबाज हैं। इनके नाम वुमेन्स वर्ल्ड कप में सबसे ज्यादा विकेट लेने का रिकॉर्ड भी है, लेकिन अभी इन्होंने संन्यास ले लिया। इसी तरह से आपको याद होगा कुछ समय पहले रुमेली धर ने और मिताली राज, इन्होंने इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास लिया था। अच्छा, झूलन गोस्वामी से याद रखना, वनडे क्रिकेट में 250 विकेट लेने वाली ये दुनिया की पहली महिला क्रिकेटर बनी थी। आपको एक ऑस्ट्रेलिया की पूर्व क्रिकेटर का नाम याद होगा, लीसा स्टालेकर। अभी इनका नाम न्यूज में क्यों था? क्योंकि federation of international cricketers association की पहली महिला अध्यक्ष बनी थी ये, तो उनका नाम भी याद रखना। अच्छा, एक प्रश्न मैं आपसे पूछता हूं, इस साल जो आपके वुमेन्स वर्ल्ड कप हुए थे न्यूजीलैंड में, आपको बताना है उसे किसने जीता, किसको हरा करके जीता। वैसे आप सबको पता होगा, लेकिन नहीं पता तो मैं आपको हिंट दे देता हूं। हिंट से क्या होगा, चीजों को आप कोरिलेट कर पाओगे बड़ी आसानी से। जैसे कि मैंने हिंट दिया आपको, इस बार का जो Commonwealth Games था 2022 वाला, जो कि 22वां संस्करण था, जिसमें हमने 22 गोल्ड जीते थे, भारत तो चौथे स्थान पर रहा था। उसमें जो पहले स्थान पर रहा था ना, वही देश आईसीसी वुमेन्स वर्ल्ड कप में भी पहले स्थान पर रहा, यानी कि वो विनर रहा था। बताओ अब हम बढ़ते आगे। चलो अब बताओ, अभी किस मंत्रालय ने देश भर के गांव में चयनित कुओं के जल स्तर को मापने के लिए एक जलदूत Application बनाया? तो आंसर होगा ग्रामीण विकास मंत्रालय। तो अभी ग्रामीण विकास मंत्रालय ने देश भर के गांवों में चयनित कुओं के जल स्तर को मापने के लिए एक जलदूत नाम से Application को बनाया है। ये ग्राम रोजगार सहायक को साल में दो बार, मानसून से पहले और मानसून के बाद, जल स्तर को मापने में सक्षम बनाएगा और ये पंचायतों को सही जानकारी देगा, जिसका उपयोग बाद में कार्यों के बेहतर योजना बनाने के लिए किया जा सकता है। अच्छा, ये तो जलदूत है, एक मेघदूत आपने सुना होगा, जो कि एक मशीन है जो कि हवा से पानी बनाने की मशीन है। अभी इसे छह रेलवे स्टेशनों पर स्थापित किया गया था। अच्छा, जल से आपको याद आएगा जल जीवन मिशन, ये कब लॉन्च हुआ? 2019 में, जिसका उद्देश्य क्या है? 2024 तक हर घर नल कनेक्शन करना। हमारे जल शक्ति मंत्री कौन है? गजेंद्र सिंह शेखावत हैं। और वर्ल्ड वाटर डे होता है 22 मार्च को। आपको याद है अभी मध्य प्रदेश का बुरहानपुर ये बना है देश का पहला हर घर जल प्रमाणित जिला। और हर घर जल वाला पहला प्रमाणित राज्य कौन सा बना? तो आंसर होगा गोवा। और अभी भारत का पहला स्वच्छ सुजल प्रदेश कौन सा बना? तो आंसर होगा अंडमान निकोबार। आपसे पूछा जाए कि अभी चौबीसों घंटे सातों दिन नल से स्वच्छ जल देने वाला पहला शहर कौन सा है? तो आंसर होगा उड़ीसा का पुरी है। और जल जीवन मिशन के तहत सोवा हर घर जल वाला जिला कौन सा बना था? तो आंसर होगा हिमाचल प्रदेश का चंबा जिला। और आपको याद हो तो तीसरे राष्ट्र जल पुरस्कारों के तहत सर्वश्रेष्ठ राज्य की श्रेणी में पहला पुरस्कार मिला था उत्तर प्रदेश को, जबकि सर्वश्रेष्ठ जिलों की श्रेणी में उत्तर प्रदेश का मुजफ्फरनगर टॉप पर रहा था। तो कम से कम इतने पॉइंट्स तो आपको याद होने ही चाहिए। हम बढ़ते हैं आगे। अब आपको बताना है कि अभी ई एस I C मतलब एम्प्लॉइज स्टेट इंश्योरेंस कॉरपोरेशन कर्मचारी राज्य बीमा निगम का महानिदेशक किसे बनाया गया? तो आंसर होगा राजेंद्र कुमार को। तो ये आप याद रखना। बाकी आप जानते हो अभी डीआरडीओ के अध्यक्ष कौन बने थे? समीर वी कामत बने थे। अभी हमारे जो राष्ट्रपति जी हैं द्रौपदी मुर्मू, उनके सचिव बने थे राजेश वर्मा। और वर्ल्ड Bank के मुख्य अर्थशास्त्री चीफ इकोनॉमिस्ट बने थे इंदरमीत गिल। ये नाम भी अभी चर्चा में थे, ध्यान रखना। बढ़ते आगे। चलो बताओ अभी कौन सा राज्य नवजात शिशुओं की मौत को रोकने के लिए विशेष उपकरण जिसका नाम है सांस, इसका इस्तेमाल करेगा? तो आंसर होगा असम। तो अभी असम सरकार ने नवजात शिशुओं की होने वाली सांस संबंधी समस्या से निजात दिलाने के लिए अपने अस्पतालों में एक विशेष उपकरण का इस्तेमाल करेगा और इस उपकरण, इस डिवाइस का नाम है सांस। तो इस योजना पर काम करने के लिए असम सरकार ने बंगलुरु के एक स्टार्टअप के साथ समझौता भी किया है। ये जो सांस उपकरण है ये एक portable neonatal continuous positive air pressure system है, मतलब ये अस्पताल में शिशुओं को सांस लेने में मदद कराता है। अच्छा, अगर आपको याद हो तो कर्नाटक सरकार ने भी छोटे बच्चों में निमोनिया को रोकने के लिए सांस अभियान शुरू किया था, उसका नाम भी सांस था और वहां पे उस सांस की फुल फॉर्म भी थी social awareness and action to neutralise pneumonia successfully. अच्छा, बच्चों से एक नया दिन आप मनाओगे जिसे आप कहोगे वीर बाल दिवस, कब मनाओगे? 26 दिसंबर को। अब यहाँ पे बात असम की है तो ये रहा मैप में असम। देखो असम की कैपिटल दिसपुर है, मुख्यमंत्री कौन है? हिमंत बिस्वा शर्मा। और आप जानते हो अभी बैडमिंटन एसोसिएशन ऑफ इंडिया के फिर से अध्यक्ष बने ये, गवर्नर है जगदीश मुखी। असम में आपको कामाख्या देवी का मंदिर मिलेगा जहाँ पे अंबुबाची का मेला लगता है। अभी one nation one ration card योजना को लागू करने वाला आखिरी राज्य बना था असम।
और पूर्वोत्तर भारत की पहली गाय एम्बुलेंस सेवा को शुरू किया गया असम के डिब्रूगढ़ में। बताओ भारत का पहला शुद्ध ग्रीन हाइड्रोजन प्लांट ये कहाँ पे स्थापित किया गया? तो आंसर होगा असम में। और नदियों में नाइट नेविगेशन मोबाइल Application को लॉन्च करने वाला पहला राज्य भी बना है असम। और असम की पहली महिला वित्त मंत्री का नाम क्या है? अजंता नियोग है। असम पुलिस की पहली महिला महानिरीक्षक इंस्पेक्टर जनरल बनी है वायलेट बरुआ। और असम ने अभी अपना सर्वोच्च नागरिक सम्मान से किसे सम्मानित किया? को रतन टाटा जी को। और उस सम्मान का नाम है असम वैभव। और भारत का पहला ई फिश मार्केट Application जिसका नाम है फिश वाले, इसको भी लॉन्च किया था असम ने। और हाँ गाइस, सितंबर के फोर्थ वाले वीक के Current Affairs का पहला वाला पार्ट अपलोड हो चुका है। क्विज भी आपको मिल जाएगी, उसका PDF भी बना करके अपलोड किया जा चुका है। अगर आपने वो नहीं देखा तो देख लीजिएगा। और अभी तक जनवरी से लेके जितने भी आपके Current Affairs के वीडियो आए हैं वीकली वाले, उनकी सारी क्विज आपकी अपलोड कर दी जा चुकी है और PDF भी सारी अपलोड हो चुकी है अब। तो crack EXAM Application का लिंक मिलेगा नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उसका फायदा उठाएं। अभी हम बढ़ते आगे। चलो फिर बताओ, सितंबर 2022 में किस राज्य को आयुष्मान उत्कृष्ट पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा उत्तर प्रदेश को। तो उत्तर प्रदेश ये देश में स्वास्थ्य सेवाओं में सर्वाधिक सुधार करने वाला पहला राज्य बन गया है। इसके लिए उत्तर प्रदेश को आयुष्मान उत्कृष्ट पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया। इसके अलावा करीब 2 करोड़ आयुष्मान भारत स्वास्थ्य खाता खोलने वाला ये देश का दूसरा राज्य भी बन गया है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश की हम लोग बात करेंगे, उससे पहले मैं आपको बता दूं प्रधानमंत्री आयुष्मान भारत योजना के बारे में। एक तो याद रखना इसकी शुरुआत कब होती है और कहां से इसको लॉन्च किया गया था। शुरुआत होती है इसकी 23 सितंबर 2018 को। कहां से शुरुआत हुई? रांची झारखंड से। ये एक स्वास्थ्य बीमा कवर स्कीम है। इसमें आर्थिक रूप से कमजोर लोगों को साल में 5 लाख रुपए का बीमा कवर मिलता है। अब बात तो यहाँ पे उत्तर प्रदेश की हुई है, तो ये रहा मैप में यूपी। देखो उत्तर प्रदेश की कैपिटल लखनऊ है और लखनऊ किस नदी के किनारे स्थित है? तो गोमती नदी के किनारे। सिडबी का हेडक्वार्टर आपको लखनऊ में मिलेगा और हमारे जो रक्षा मंत्री हैं राजनाथ सिंह, उनका निर्वाचन क्षेत्र कॉन्स्टिट्यूएंसी भी लखनऊ है। आपको पता है भारत की पहली पैरा बैडमिंटन अकादमी ये भी खोली जाएगी लखनऊ में। ब्रह्मोस विनिर्माण केंद्र ये स्थापित किया गया लखनऊ में। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हैं, इनके ऊपर बुक आई थी अभी, the monk who transformed UP, जिसको लिखा है शांतनु गुप्ता ने। गवर्नर कौन है? आनंदीबेन पटेल है। अभी आपको याद होगा उत्तर प्रदेश सरकार ने राज्य के प्रत्येक परिवार को फैमिली कार्ड जारी करने की घोषणा की है। उत्तर प्रदेश ने अभी संभव पोर्टल को लॉन्च किया था। और भारत का पहला अमृत सरोवर ये कहाँ पे बना? उत्तर प्रदेश के रामपुर में। अभी सब्जियों के उत्पादन में भी टॉप पर रहा था उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश ने अभी स्कूल चलो अभियान भी शुरू किया था श्रावस्ती जिले से। और अभी वैक्यूम आधारित सीवर सिस्टम को लगाने वाला पहला शहर कौन सा बना? तो आंसर होगा आगरा। अभी रोपवे सेवाओं को सार्वजनिक रूप से उपयोग करने वाला पहला शहर कौन सा बना? वाराणसी बना।
तो ये सब याद रखना आप, बढ़ते आगे। तो अब बताओ विश्व पर्यावरण स्वास्थ्य दिवस ये कब मनाया गया? तो आंसर होगा 26 सितंबर को। तो वर्ल्ड एनवायरनमेंट हेल्थ डे ये हर साल 26 सितंबर को मनाया जाता है। तो ये दिन दुनिया भर में पर्यावरणीय स्वास्थ्य के महत्वपूर्ण कार्यों पर प्रकाश डालने के लिए मनाया जाता है। बात करें थीम क्या है इस बार की, strengthening environmental health system for the implementation of the sustainable development goals. ये तो बात हो गई पर्यावरण स्वास्थ्य दिवस की। अगर मैं पूछूं पर्यावरण दिवस कब मनाते हैं, वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे 5 जून को मनाते हैं। और स्वास्थ्य दिवस कब मनाते हैं, वर्ल्ड हेल्थ डे, तो 7 अप्रैल को मनाते हैं। और आप जानते हो अभी पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक आया था, एनवायरमेंट परफॉर्मेंस इंडेक्स, जिसमें भारत सबसे लास्ट पे था, 180वें नंबर पे, और टॉप पे कौन था, डेनमार्क। वैसे हमारे पर्यावरण मंत्री कौन है, भूपेंद्र यादव है, ये ध्यान रखना आप। बढ़ते आगे। अब बताओ अभी हाल ही में जो हमारे केंद्रीय मंत्री हैं किशन रेड्डी, उन्होंने भारत में पर्यटन क्षेत्र को बढ़ाने के लिए किस सम्मेलन का आयोजन किया? तो आंसर होगा सिम्फोने। तो हमारे पर्यटन और संस्कृति मंत्री हैं जी किशन रेड्डी। तो अभी उन्होंने पूर्वोत्तर भारत में पर्यटन क्षेत्र को बढ़ावा देने के लिए एक वर्चुअल सम्मेलन जिसका नाम है सिम्फोने, इसका आयोजन किया। तो उत्तर पूर्वी भारत जो कि लाजवाब व्यंजनों, संस्कृति, अद्भुत परिदृश्य और विरासत और वास्तुकला से परिपूर्ण है और धरती पर और धरती पर सबसे खूबसूरत स्थानों में से एक है। तो अभी ये सिम्फोने का आयोजन करने का मुख्य उद्देश्य यही है कि पर्यटकों के सामने जो भी समस्याएं आती है उनका समाधान करना, उसे समाप्त करना। तो बात करेंगे कल के वीडियो में पूछे गए प्रश्न के उत्तर की। तो कल के वीडियो में आपसे पूछा गया था कि आईसीएमआर के नए महानिदेशक कौन बने, तो आंसर होगा डॉक्टर राजीव बहल। आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया है और इन सभी का क्विज बना करके अपलोड कर दिया गया आपके crack EXAM Application पे, वहीं पे इनकी PDF भी आपको मिल जाएगी। सेशन अच्छा लगे तो लाइक करके शेयर जरूर करना। Thank you.